Hello dear students, welcome to fourth standard Maths Learning. Today we shall learn lesson number second, long and short. Let's begin.
Chapter number second long and short. Long यानी कि लंबा एंड शॉर्ट यानी कि छोटा। How far apart are the dots. यहाँ पर आपको पिक्चर्स दिया है, उस पिक्चर्स में आपको जो यहाँ पर अल्फ़ाबेट के पास डॉट दिया है, वो डॉट्स किसके, कितनी फारेस्ट है, कितनी नियरेस्ट है, कितने डॉट है, वो आपको यहाँ पर गेस करके उसका डिस्टेंस कितना है वो आपको गेस करके यहाँ पर बताना है। और बाद में आपको स्केल लेकर भी यहाँ पर करने का है measurement. Guess the distance between any two dots, how many centimetre is it. आप लोग सोचो कि ये दो पॉइंट यहाँ पर आप लोग रखो। मैंने यहाँ पर लिया सी और एन पॉइंट, ये दोनों पॉइंट यहाँ पर मैंने लिए और सी और एन पॉइंट के बीच में आप लोग, हम लोग गेस करके आंसर करते हैं। सी और एन पॉइंट को गेस करते हैं कि वो दोनों के बीच में कितना डिस्टेंस होगा। सी और एन का शायद 2.5 या 2.9 हो सकता है, मैंने गेस किया है। आप अभी क्या करोगे, बाद में सेकेंड वन आप अपनी स्केल लोगे और स्केल का एक ज़ीरो से पॉइंट होगा, वो ज़ीरो वाला पॉइंट सी पर रखोगे और बाद में स्केल को ऐसे रख दोगे, एन तक उसको मेज़र करोगे तो वो दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना होगा, थ्री सेंटीमीटर का होगा। आप स्केल लेकर करना तो आपको पता चलेगा, तो थ्री सेंटीमीटर होगा। तो आपको क्या पूछा है, now measure it with the help of a scale. आपने स्केल से ये पता चला है, तो डिड यू गेस राइट, क्या आपका ये राइट गेस किया आंसर आपको राइट मिला है? नो, क्योंकि आपने गेस क्या किया किया था, हमने गेस 2.9 या 2.5, बट अभी यहाँ पर आंसर मेजर करते हैं तब 3 सेंटीमीटर होता है। तो फर्स्ट वन में हम क्या लिखेंगे, no. Which two dots do you think are farthest from each other, check your answer. आप यहाँ पर पिक्चर में देखो कैसे भी दो पॉइंट से जो एकदम फारेस्ट यानी कि दूर है, जो एकदम से दो पॉइंट दूर है वो है ओ और एम। वहाँ पर ओ पॉइंट पर आपकी स्केल रखो, ज़ीरो ज़ीरो है वो वह वहाँ पर ज़ीरो साइड से हमने स्केल रख दी ओ पर, और बाकी हमने ए से एम तक मेज़रमेंट किया तो वहाँ कितना होता है, टेन सेंटीमीटर शायद होगा, आप मेज़रमेंट करना। तो सबसे दूर वाला जो पॉइंट है वो है ओ एंड एम, या तो आप वहाँ पे लिख सकते हो O and M. Which two dots are nearest to each other, check your answer. अभी हमें ये चेक करना है कि दोनों पॉइंट सबसे पास में कौन से है, तो ओ और डी पॉइंट है वो दोनों एकदम से नज़दीक है, तो वहाँ पे हम लिखेंगे ओ और D. The shorter line. Akbar was a famous king. Akbar एक फेमस राजा था। He had a smart minister called Birbal. उसके पास वहाँ पर एक स्मार्ट यानी कि होशियार बहुत चालाक मिनिस्टर यानी कि मंत्री था, बीरबल उसका नाम था। Once Akbar gave him a difficult question. एक दिन अकबर जो राजा था उसने एकदम डिफिकल्ट कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन पूछा बीरबल को, मंत्री को। He drew a line on the floor. और अकबर ने एक फ्लोर पर नीचे लाइन खींची।
Bir Akbar says Birbal here is a line, make it a shorter without erasing. Akbar ने क्या बोला बीरबल को, यानी कि अकबर जो थे राजा, उसने बीरबल को ऐसा बोला कि मैंने जो ये लाइन ड्रॉ की है उस लाइन को तुम इरेज किए बिना ही उसको छोटी कर दो, शॉर्ट बना दो, तो तुम कैसे करोगे? तो बीरबल तो चालाक था, तो बीरबल ने क्या सोचा, now your line is shorter. देखो कैसे कर दी बीरबल ने, पिक्चर में आपको दिखाया है कि बीरबल ने अकबर जो राजा ने जो लाइन खींची थी उसके एग्जैक्ट नीचे ही दूसरी लाइन जो अकबर राजा की लाइन थी उससे बड़ी लाइन ड्रॉ कर दी है। यानी कि क्या हुआ कि अकबर राजा की जो लाइन है वो इरेज भी नहीं की और उसके नीचे उससे भी बड़ी लाइन कर दी, यानी कि अकबर राजा की लाइन भी छोटी हो गई। Look at the picture and explain how Birbal made Akbar's line shorter. आप ये पिक्चर देखो और उससे पता करो, एक्सप्लेन करो कि बीरबल ने अकबर की लाइन ऐसे ही इरेज किए बिना कैसे शॉर्टर बना दी। तो वहाँ पर हम आंसर में लिखेंगे by drawing a longer line below it, यानी कि उसके नीचे ही दूसरी लाइन बड़ी बड़ी लेंथ वाली यानी कि लंबी लाइन ड्रॉ कर दी ताकि उस वो लाइन को इरेज भी ना करनी पड़ी और उससे छोटी भी हो गई। Now you can you be smart as a Birbal. तो ऐसे बीरबल स्मार्ट था, make his line shorter without erasing, ऐसे इरेज किए बिना ही उसने ड्राइंग कर दी। और just think is there any longest line, try this, make her right arm one centimetre longer than the left arm. वहाँ पर आपको पिक्चर दिखाई है, उसके लेफ्ट साइड पर उसका हाथ दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर आपको राइट साइड पर उसको क्या करना है, वन सेंटीमीटर का आपको आर्म ड्रॉ करना है, बट जो आर्म है उसका आपको वन सेंटीमीटर ज़्यादा ड्रॉ करना है। तो आप स्केल लेकर मेजरमेंट करोगे तो वो वन सेंटीमीटर का तो होगा ही, तो वन सेंटीमीटर तो आपने कर लिया मेजरमेंट। तो इस साइड आप क्या करोगे, टू सेंटीमीटर का एक और आर्म ड्रॉ कर लोगे, तो ये साइड का जो आपका आर्म होगा उससे ज़्यादा Long हो जाएगा इस साइड का। Draw a cup one centimetre shorter than this cup. आपको यहाँ पर जो पिक्चर में कप दिखाया है, पहले तो उसको स्केल लेकर ज़ीरो से वो, वो कप कितना लंबा है उसके मेजरमेंट करो तो टू सेंटीमीटर का कप होगा। और आपको क्या करना है, उसका वन सेंटीमीटर का कप शॉर्टर बनाना है बाजू में। तो आप लोग ज़ीरो से वन का मेजरमेंट लेकर यहाँ पर वह एक कप बनाओगे short. Draw a broom half as a long as this broom. ये ब्रूम जो है उससे हाफ ब्रूम बनाना है आपको, यानी कि ये ब्रूम है ज़ीरो से फोर तक उसका डिस्टेंस आएगा, यानी कि फोर सेंटीमीटर का ये होगा। तो आपको क्या करना है, फोर से यानी कि टू सेंटीमीटर उसका आधा ड्रॉ कर डालोगे तो ये आधा ब्रूम यहाँ पर ड्रॉ हो जाएगा। Draw another hair of double the length. आपको क्या करना है, यहाँ पर जो हेयर दिया है इसके सिर पर उससे डबल हेयर बनाना है, तो उससे थोड़ा लंबा हेयर खींच दो तो वहाँ पर लंबा हेयर बन जाएगा।
How tall have you grown? Do you remember that in class three your measure your height? आप क्लास थ्री में जब पढ़ते होगे तब आपने हाइट अपनी मेज़र की होगी। Do you think you have grown taller? तो अभी आप उससे भी ज़्यादा टॉल हो गए होगे, यानी कि लंबे हो गए, आपकी हाइट बढ़ गई होगी। तो how much centimetre, यानी कि अभी आपकी हाइट कितनी हो सकती है। Have your friend also grown taller? आपके फ्रेंड की हाइट भी बड़ी हो गई, वो भी लंबे हो गए होंगे। Find out the fill the table below. तो उसकी हाइट कितनी लंबी हुई होगी, लास्ट ईयर कितनी लंबी थी, उसका टेबल में यहाँ पर कंप्लीट करना है। तो फॉर एग्जांपल आप पहले आप क्या करोगे, फ्रेंड्स के नेम लिखोगे। तो मैंने यहाँ पर एक फ्रेंड्स का नेम लिखा है देव। उसके बाजू में last year height in centimetre, तो लास्ट ईयर हाइट कितनी सेंटीमीटर थी उसकी, 125 सेंटीमीटर थी थर्ड में। अभी वो फोर्थ में आ गया है, तो फोर्थ में उसकी जो this year height उसकी है वो 135 सेंटीमीटर है। तो how many centimetre have then grow, तो उसकी हाइट कितनी ग्रो हुई है वो देखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, 135 में से हम क्या करेंगे, 125 को माइनस करेंगे, यानी कि this year की जो हाइट सेंटीमीटर है उसमें से हम लास्ट ईयर की हाइट सेंटीमीटर को माइनस कर देंगे। तो 120, 135 माइनस क्या करेंगे, 125, तो आंसर आएगा हमारा 10। तो वहाँ पर हम लिखेंगे 10 सेंटीमीटर उसकी हाइट अभी बढ़ गई है। तो ऐसे अलग-अलग दोस्तों के नेम लिखकर उसकी हाइट लिखकर आप ऐसे ये टेबल को कंप्लीट कर सकते हो। Jalpa once read a list of the tallest people in the world. Jalpa है वो एक बार ऐसे वर्ल्ड की ऐसे बुक लेकर टॉलेस्ट पीपल के रिकॉर्ड देख रही थी, रीड कर रही थी सभी। तो one of them was 272 centimetre tall, that is just double of Jalpa height. How tall is Jalpa? एक बार ऐसा हुआ उसमें कि one two hundred seventy two centimetre उतना लंबा एक आदमी था, और ये वो भी कितना बड़ा था कि जलपा की हाइट से भी ज़्यादा डबल, यानी कि जलपा जो थी उसकी हाइट से डबल था, 272 था। तो जलपा की हाइट कितनी होगी, तो हम लोग क्या करेंगे, 272 को डिवाइड करेंगे 2 से। तो 2 से डिवाइड करेंगे तो आंसर क्या आएगा, 136 आएगा। तो जलपा की हाइट कितनी होगी, 136, और 136 प्लस 136 करोगे तो कितना आंसर मिलेगा आपको, 272 मिलेगा। यानी कि ये राइट हुआ। Wow, his height is exactly double my height. कि जलपा क्या बोल रही है कि ये सही है, मेरी हाइट से भी इसकी हाइट डबल है। Imagine could that person pass through the door of your classroom without bending. आप सोच कर बताओ, इसे इमेजिन करके बताओ कि ऐसा आपके क्लासरूम का जो डोर है वहाँ पर कोई ऐसा लंबा कोई 272 सेंटीमीटर जैसा इतनी कोई हाइट लंबा हो और वो बेंडिंग किए बिना वो क्या अंदर आ सकता है, यानी कि झुके बिना अंदर आ सकता है? नो, Will his head touch the roof of your house if he stand straight? आपके हाउस में भी ऐसे स्ट्रेट एकदम खड़े रहकर इतनी हाइट आपकी हो और आप एकदम एकदम स्ट्रेट खड़े रहकर अंदर आ सकते हो नहीं, क्योंकि आपको झुकेंगे तभी आप अंदर आ सकते हो। तो वहाँ पे भी हम क्या लिखेंगे? No. The long and short of your family, who is the tallest in your family? आपके फैमिली में कोई Long होता है, कोई शॉर्ट होता है, तो सबसे Long कौन है, सबसे शॉर्ट कौन है, वो यहाँ पर आपको लिखने का है। तो who is the tallest in your family, सबसे ऊंचा कौन है आपकी फैमिली में? तो अगर आपके फादर है तो आप यहाँ पे लिख सकते हो फादर, वो कितने सेंटीमीटर उसकी हाइट है, तो 220 सेंटीमीटर उसकी हाइट है, तो वहाँ पे आप लिख डालोगे। Who is the shortest in your family, आपकी फैमिली में सबसे छोटा कौन होता है, तो आप ही होते हैं, तो आप अपना नाम वहाँ पे लिखोगे। और 120 सेंटीमीटर आपकी हाइट है तो वो लिखोगे, आपकी हाइट जितनी वहाँ पर आप डालोगे। What is the difference between their height, और वो दोनों के हाइट के बीच का डिफरेंस कितना है वो देखना है। तो आपके फादर की जो हाइट है वो 220 सेंटीमीटर है और आपकी हाइट है वो दोनों को क्या करेंगे, माइनस करेंगे, सब्सट्रैक्शन करेंगे, तभी आपको जो आंसर मिलेगा वो आपको यहाँ पे लिखोगे, वो आपको क्या मिलेगा, वो दोनों के हाइट का डिफरेंस पता चलेगा। तो यहाँ पर अभी हम देखेंगे कि यूनिट हम कैसे लगाते हैं। आप जो कोई भी चीज़ मेज़र करते हो,
In which unit will you measure, आपको यूनिट कैसे मेज़र कर सकते हो और कैसे कौन सा यूनिट कब लगा सकते हो वो आपको अभी सीखना है। तो अगर आपको मालिया टू केशोद का डिस्टेंस पता करना है तो कौन सा यूनिट हम लगाते हैं उसके पीछे, किलोमीटर का।
लेंथ ऑफ अ पेन, आपकी पेन या पेंसिल होती है तो उसका आपको मेजरमेंट करना है तो किस में करते हो आप लोग, सेंटीमीटर में करते हो। कितने सेंटीमीटर की पेंसिल है, कितने सेंटीमीटर की पेन है, तो यहाँ पे आप लिखोगे सी एम यूनिट आएगा centimetre. Your height, your height आप मीटर में करते हो, यहाँ पे आप लिखते हो metre. Length of a garden, garden की जो लेंथ है वो किस में आप करते हो मेजर, मीटर में। Length of a five hundred rupees note, five hundred rupees की जो नोट होती है उसको हम किस में मेजर करते हैं, सेंटीमीटर में। Length of a bicycle, bicycle की जो लेंथ है उसको हम कैसे मेजरमेंट करते हैं, मीटर से। Distance from Ahmedabad to Jaipur, Ahmedabad to Jaipur कोई सिटी का डिस्टेंस मेजरमेंट करना है तो इसे कैसे करते हैं, किलोमीटर में। Height of Qutub Minar, Qutub Minar की हाइट है वो हमको मेजरमेंट करनी है तो हम कैसे करते हैं, मीटर से। Height of a tree, tree की हाइट मेजरमेंट करनी है तो कैसे करते हैं हम, मीटर से। Distance of a bus station from home, bus station से आपका घर कितना दूर होता है वो हमको मेजरमेंट करना है तो kilometre. Length of a cricket pitch, cricket जो खेलते हैं उसका जो मैदान होता है उसको कैसे हम मेजरमेंट करते हैं, मीटर से। तो ऐसे आपको याद रखना है कि कहाँ पे किलोमीटर यूज़ करते हैं, कहाँ पर सेंटीमीटर यूज़ करते हैं, कहाँ पर मीटर यूज़ करते हैं।